नमस्कार दोस्तों, तो हम लोग कंप्लीट कर रहे थे BPSC previous year question subject wise 1992 के बाद से अभी तक जितने भी एग्जाम हुए हैं उसको बिल्कुल क्रमबद्ध रूप में टॉपिक वाइज के रूप में हम लोग यहाँ पे देखते चल रहे हैं। इसमें हम लोग देखेंगे आज राजव्यवस्था पार्ट वन। और अभी तक देखा जाए 1992 के बाद से तो अप्रोक्स 200 प्रश्न इसको, ठीक है, इस सब्जेक्ट से पूछे गए हैं। तो हर वर्ष अगर देखा जाए तो यहाँ पे 15 प्लस जो प्रश्न इस सेगमेंट के साथ होते ही होते हैं, इसीलिए एग्जाम के दृष्टिकोण से यह सेगमेंट काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसको हम लोग देखेंगे संपूर्ण विश्लेषण के साथ, ताकि इसका जो एक बड़ा डायमेंशन क्रिएट हो, जिससे कि एग्जाम में डायरेक्ट प्रश्न आने की संभावना यहाँ से बन जाती है। तो चलिए टॉपिक को हम लोग शुरू करते हैं। यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, संविधान को 26 जनवरी के दिन लागू करने का निर्णय इसीलिए गया, क्यों किया गया? पहला ही ऑप्शन सही है, कांग्रेस ने इस तिथि को 1930 में स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया हुआ था। तो 1930 में ही जवाहरलाल नेहरू के द्वारा कांग्रेस की अध्यक्षता ली गई थी और उसी समय उनके द्वारा बोला गया कि हम पूर्ण स्वराज की मांग करते हैं। और उसी समय झंडा वगैरह कर लेके, वो अभी वर्तमान में जो झंडा है उस रूप में नहीं था उस समय, तो इसे भी आप लोग ध्यान रखिएगा। तो 1930 को ही यहाँ पे किया गया और आगे चल के 26 जनवरी 1950 को जब संविधान इसी क्रम में भी यहाँ पे लागू भी गया। तो दो दो यहाँ पे ऐतिहासिक दिन है। एक तो पहली बार, ठीक है, पहली बार गणतंत्र अर्थात स्वराज्य की अवधारणा आई और दूसरा संविधान को भी उसी दिन लागू किया गया, उसी के उपलक्ष्य में लागू किया। पूरी की पूरी यहाँ पे कहानी है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में पूर्ण स्वराज की घोषणा की गई, क्योंकि इसी लाहौर अधिवेशन में जवाहरलाल नेहरू को कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया था। 26 जनवरी 1930 को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाए जाने का संकल्प लिया गया और आज़ादी के पूर्व तक 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया गया, ठीक है। परंतु भारत 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को स्वतंत्र हो गया और तब से वर्ष 15 अगस्त को स्वतंत्र स्वाधीनता दिवस के रूप में मनाया जाने लगा, जबकि स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात 26 जनवरी की तिथि को अविस्मरणीय बनाने हेतु भारतीय संविधान को पूर्णतः 26 जनवरी 1950 को लागू कर दिया गया और तब से प्रत्येक वर्ष 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में शामिल है। अब देखिए, भारतीय संविधान की जब भी बात की जा रही है, जो मूल जो संविधान था उस समय लिखा गया था उसमें तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, 22 भाग है और 12 अनुसूचियां हैं। तो अभी करंट का न्यूज है, ठीक है, इसे आप लोग अपडेट कर लीजिएगा।
भारतीय संविधान में लगभग 450 से अधिक अनुच्छेद हो चुका है, परंतु यह सभी मूल अनुच्छेदों के साथ उपखंड में, इसीलिए मैं भाई जब भी बोलता हूँ अनुच्छेद में क ख ग लगा हुआ हो तो आप उसे समझ लीजिएगा कि कभी न कभी उसमें संशोधन हुआ होगा और उसमें जोड़ा गया होगा। तो संविधान के मूल पाठ में भाग, ठीक है, 22 भाग है, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और 8 अनुसूचियां थी। संशोधनों के द्वारा कुछ नए अनुच्छेद जोड़े गए, कुछ अनुच्छेद निकाले भी गए, नई अनुसूचियां भी जोड़ी गई और उन-, उनकी संख्या 8 से बढ़कर यहाँ पे 12 कर दी गई। भारतीय संविधान में है, ठीक है, अभी देखें हम लोगों ने 400 से अधिक आर्टिकल, ये बहुत पुराना यहाँ पे प्रश्न है, उन्नीस सौ संतानवे अंठानवे में पूछा गया है। नेक्स्ट, हम यहाँ पे मिलान करना है। अब देखिए संघीय सूची है, राज्य सूची है और समवर्ती सूची। हमें पता है कि सबसे अधिक, ठीक है, जो लिस्ट है संघीय सूची में डाला गया है और वो कितना है, ठीक है, तो 97। अभी वर्तमान में बात करें तो इसका संख्या हो गया 100। राज्य सूची की यहाँ पे बात करें तो अभी 66 इसमें लिस्ट है, 66, ठीक है। अभी वर्तमान में बात करें तो 61 है। और समवर्ती सूची में ये मूल संविधान की बात की जा रही है, संविधान में था 47 था और अभी इसमें, ठीक है, 5 ऐड कर दिया गया है, 52 हो गया है। तो ये करेंट का अपडेटेड है, ठीक है, इसे आप लोग ध्यान में रखेंगे। तो इसीलिए यहाँ पे करेक्ट उत्तर हो जाएगा हमारा बी। नेक्स्ट, निम्न शब्दों पर यहाँ पे विचार करना है। कह रहा है कि इसमें जो भी, ठीक है, क्रम से जो जोड़ा गया है वो कब कब यहाँ पे जोड़ा गया है। तो सबसे पहले जोड़ा गया है यहाँ पे सार्वभौमिक जोड़ा गया है, समाजवादी जोड़ा गया है, उसके बाद धर्मनिरपेक्ष, उसके बाद यहाँ पे प्रजातांत्रिक जोड़ा गया है। तो इसीलिए यहाँ पे करेक्ट उत्तर हो जाएगा सी, ठीक है, उसके बाद ए, उसके बाद डी, उसके बाद बी, ए हो जाएगा। नेक्स्ट, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी शब्द किस संशोधन के तहत यहाँ पे जोड़ा गया है? किस संशोधन के तहत? बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत इसको जोड़ा गया है। भारतीय संविधान संशोधन अधिनियम 1976 द्वारा भारतीय संविधान के प्रस्तावना में समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता शब्द यहाँ पे जोड़ा गया है। अब इस समय इंदिरा गांधी का शासन था, ध्यान रखेंगे। एक नया राज्य बनाने में संवैधानिक संशोधन के लिए कैसा बहुमत चाहिए? बिल्कुल सिंपल मेजोरिटी, ध्यान रखिएगा, बिल्कुल सिंपल मेजोरिटी की इसमें जरूरत पड़ती है। इसमें कुछ आर्टिकल है, आर्टिकल इसमें 368 के तहत एक विशेष प्रक्रिया माने संविधान संशोधन प्रक्रिया इसमें बिल्कुल नहीं अपनाई जाती है। संसद साधारण बहुमत से नए राज्य का निर्माण कर सकती है तथा संविधान के अनुच्छेद, ठीक है, 4(2 के अनुसार इस प्रकार की विधि अनुच्छेद 368 के प्रयोजनों के लिए संविधान का संशोधन नहीं समझी जाती है।
एट नंबर में उन मौलिक अधिकारों का चयन करें, उन मौलिक अधिकारों का चयन करें जो भारतीय नागरिकों को प्राप्त है परंतु गैर नागरिकों को प्राप्त नहीं है। तो भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता बिल्कुल प्राप्त है, ठीक है। और दूसरा कानून के समक्ष समता, ये देखिए अपने आप में थोड़ा शॉर्ट दिख रहा है। दूसरा है यहाँ पे अल्पसंख्यकों के अधिकार, किसका अधिकार? अल्पसंख्यकों के, तो इसमें जो भी है भारतीयों को प्राप्त है। जीवन और स्वतंत्रता का संरक्षण ये प्राप्त यहाँ पे नहीं है। तो देखिएगा गैर नागरिकों को जो प्राप्त नहीं है, इसीलिए करेक्ट उत्तर हो जाएगा ए। अब यहाँ पे जीवन स्वतंत्रता का अधिकार है, कानून के समक्ष समता का अधिकार है, ठीक है, ये भारत ने दिया हुआ है, अदरवाइज भारत में दूसरे देश से लोग क्यों आएंगे। नेक्स्ट, उच्चतम न्यायालय की व्यवस्था के अनुसार निजी भवनों के ऊपर राष्ट्रीय झंडे को फहराना ये किस आर्टिकल के तहत यहाँ पे आता है, ठीक है। तो इसका जो संबंध है संविधान का अनुच्छेद 91, अब इसमें देखिए ए लगा हुआ है, अर्थात इसको बाद में जोड़ा गया है, ए मने क के रूप में इसे समझ सकते हैं। भारतीय संविधान में संशोधन करके शिक्षा का अधिकार यहाँ पे कब जोड़ा गया? अब जो शिक्षा का जो अधिकार जो जोड़ा गया 1 अप्रैल 2010 को जोड़ा गया। छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के द्वारा संविधान के भाग 3 में नया अनुच्छेद 21 कम जोड़ा गया, जिसके अनुसार राज्य 6 से 14 वर्ष की आयु के सभी बालकों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा की व्यवस्था करेगा। इस क्रम में शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 संसद द्वारा पारित किया गया है, जो अप्रैल 2010 से लागू किया गया। तो शिक्षा का अधिनियम वही था 2009 जो संसद के द्वारा पारित किया गया है। अब इसमें क्या था, तो 6 से 14 वर्ष के बच्चों को अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान किया गया था। निम्न में से कौन सा एक मानव अधिकार भारतीय संविधान के अंतर्गत मौलिक अधिकार भी है? अब इसमें ठीक है, अब मोर देन वन है। देखिए सूचना का अधिकार तो है ही यहाँ पे, शिक्षा का भी अधिकार है, काम का अधिकार और मकान के अधिकार को लेकर थोड़ा सा ठीक है समस्या है, तो दो दो है, इसलिए स्टार लगाना यहाँ पे जरूरी है। तो भारतीय संविधान को अनुच्छेद 91 क के अनुसार सभी नागरिकों को वाक स्वतंत्रता और अभिव्यक्ति स्वतंत्रता का अधिकार प्राप्त है। सूचना का अधिकार अभिव्यक्ति के अधिकार में निहित है, अतः मूल अधिकार है। इसके साथ अभी हम लोगों ने जस्ट देखा हुआ था कि उसमें शिक्षा का जो अधिकार है छियासीवें एटी सिक्स संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा भी लागू कर दिया गया। दो विकल्प सही है। नेक्स्ट, भारतीय संविधान के भाग 4 में दिए गए निर्देशित सिद्धांतों में से निम्न में से कह रहा है कि कौन यहाँ पे सूचीबद्ध है। तो समान कार्य के लिए समान वेतन होना चाहिए, बिल्कुल ये जरूरी है।
दूसरा होना चाहिए समान नागरिक यहाँ पे संहिता, बिल्कुल सही है। छोटे परिवार का मानदंड, ये तो कोई ज़रूरी नहीं है। प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा, ऐसा ये भी ज़रूरी नहीं है। वो गया विलियम जोन्स, मैकाले, आंग्लवादी प्राच्यवादी का कॉन्सेप्ट, ठीक है। उस समय जब आया था वुड्स डिस्पैच, उसने बोला था कि प्राचीन, ठीक है, माने प्राथमिक जो भाषा है, प्राथमिक भाषा क्षेत्रीय भाषा के रूप में समझ सकते हैं, जो भी यहाँ पे शिक्षा का माध्यम बनेगा वो क्षेत्रीय भाषाओं में दिया जाए, हिंदी में दे दिया जाए। उस समय वो वुड्स डिस्पैच के द्वारा यहाँ पे, ठीक है, बताया गया था। और कॉलेजों में इंग्लिश, ठीक है, मैकाले था, मैकाले के बाद धीरे धीरे आंग्लवादियों का वर्चस्व बढ़ते चला गया। नेक्स्ट, भारत के संविधान में मौलिक कर्तव्य किस संविधान संशोधन के द्वारा यहाँ पे कह रहा है कि जोड़ा गया है? तो मौलिक अधिकार कर्तव्य है, देखिए इसका मतलब किसको बाद में जोड़ा गया है, ठीक है, तो इसका हो जाएगा बयालीसवें संविधान संशोधन। अब मौलिक कर्तव्य है, हर एक व्यक्ति की ड्यूटी की बात की जा रही है। अब ये जो ड्यूटी है पनिशेबल नहीं है कि भाई आप नहीं करेंगे तो आपको सज़ा मिलेगी, हाँ, लेकिन एक बेहतर देश बनाने के लिए ये ज़रूरी है कि हर एक व्यक्ति अपने दायित्वों का निर्वहन करे। तो भारत के नागरिकों के मूल कर्तव्यों का विवरण संविधान के भाग चार क में अनुच्छेद इक्यावन क के तहत किया गया। इसे भ्या इसे भाग बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा संविधान में जोड़ा गया। देखिए उन्नीस सौ छिहत्तर में जो बयालीसवां संशोधन है, इसको वैसे ही छोटा संविधान नहीं बोला जाता है, बहुत सारे चेंजेज हुए। नेक्स्ट, भारत के राष्ट्रपति अपनी शक्तियों का प्रयोग करते हैं। कैसे करते हैं? तो सीधे अपने अधीनस्थ अधिकारियों द्वारा प्रयोग करते हैं, डायरेक्ट अप्लाई नहीं कर पाएंगे, ध्यान रखेंगे आप लोग। तो भारतीय संविधान के अनुसार भारत का एक राष्ट्रपति होगा, अनुच्छेद ठीक है 52 के अनुसार। और संविधान जब बना तो भारतीय राष्ट्रपति को ध्यान रखिएगा पहली बार डायरेक्ट चुना गया डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को, जिसमें संघ की कार्यपालिका शक्ति निहित होगी और वह इसका प्रयोग इस संविधान अनुसार स्वयं या अपने अधीनस्थ अधिकारियों के द्वारा करेगा, आर्टिकल 53 के 1 के द्वारा। नेक्स्ट, यदि राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति का पद खाली हो तो भारत के राष्ट्रपति के पद पर यहाँ पे कौन होता है? वो होता है भारत का मुख्य न्यायाधीश। आर्टिकल फिफ्टी सॉरी सिक्सटी फाइव के अनुसार यदि देखिए यहाँ पे मृत्यु हो जा रहा है, त्याग पत्र हो जा रहा है, उसे हटा दिया जा रहा है, उसकी स्थिति में अगर राष्ट्रपति का पद खाली हो जाए तो पद का कार्यभार देखिए उसके जो नीचे होगा उपराष्ट्रपति वो संभालेगा। उपराष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के बाद ठीक है अगर उसके साथ भी कुछ यही गतिविधियाँ होती है तो उसके बाद ध्यान रखिएगा चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया अर्थात उच्चतम न्यायालय के सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के द्वारा ठीक है पूरा का पूरा राष्ट्रपति का रोल वहाँ पे प्ले किया जाएगा।
राष्ट्रपति के कृत्यों का संपादित करेगा, ठीक है, राष्ट्रपति उत्तराधिकार अधिनियम 1969, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, president discharge of function bill 1969। Shrimati Pratibha Patil का भारतीय गणतंत्र के राष्ट्रपति के रूप में यहाँ पे क्रम क्या है? तेरहवां क्रम था, ये पुराना प्रश्न है, 19 जुलाई को, ठीक है, उस समय जो 2007 को भारतीय गणतंत्र के रूप में तेरहवें राष्ट्रपति चुनाव में यहाँ पे संपन्न हुए थे। 25 जुलाई 2007 को प्रतिभा देवी सिंह पाटिल के व्यक्ति के अनुसार देश के बारहवां राष्ट्रपति के रूप में शपथ ग्रहण किया और कार्यकाल के अनुसार उनका जो क्रम था तेरहवां था, दोनों में अंतर है, ठीक है। एक विधेयक जो संसद में प्रस्तुत किया जाता है कौन सी क्रिया के बाद अधिनियम बन जाता है? तो कोई भी विधेयक हो, यहाँ पे राष्ट्रपति की जो, ठीक है, साइन है वो अनिवार्य तत्व बन जाता है। तो इसीलिए संविधान के अनुच्छेद 111 में विधेयक पर राष्ट्रपति की अनुमति से संबंधित उपबंध है। एक विधेयक जो संसद में प्रस्तुत किया जाता है वह अधिनियम तभी बन पाता है जब संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित होने के बाद राष्ट्रपति उस पर हस्ताक्षर कर अपनी सहमति दे देगा। श्री मोहम्मद हामिद अंसारी का भारत के उपराष्ट्रपति के रूप में क्रमांक है तेरहवां क्रमांक के रूप में यहाँ पे मौजूद है, ठीक है। तो इसमें देखिए व्यक्ति के अनुसार क्रमांक बारहवां है जबकि उप राष्ट्रपति के रूप में क्रमांक तेरहवां है, तो ध्यान रखिएगा यहाँ पे, ठीक है। राष्ट्रीय सुरक्षा समिति का प्रधान यहाँ पे कौन होता है? प्रधानमंत्री है यहाँ पे राष्ट्रीय सुरक्षा समिति या प्रधान अध्यक्ष, ठीक है, वो जो भी यहाँ पे प्रधानमंत्री है। भारत सरकार का कौन सा अधिकारी सदस्य न होते हुए भी भारतीय संसद की कार्यवाही में भाग लेने का अधिकार रखता है? उसको बोलते हैं महान्यायवादी, अटॉर्नी जनरल, ठीक है, भारत सरकार का इसे वकील बोला गया है। तो ध्यान रखिएगा, राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किए जाने वाले महान्यायवादी में वही योग्यताएं होनी चाहिए जो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के लिए आवश्यक है। भारत का महान्यायवादी संसद का सदस्य नहीं होता, परंतु वह किसी भी सदन में, सदनों की किसी संयुक्त बैठक में और संसद की किसी समिति में बोल सकता है, भाग ले सकता है, किंतु अपना मत नहीं दे सकता है। थ्री, ठीक है, आर्टिकल 88 के अनुसार महान्यायवादी राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपना धारण करता है। अब यहाँ पे कोई सैलरी वगैरह, प्रसाद पर्यंत मतलब कि भाई राष्ट्रपति की, ठीक है, दया पे जब तक तो कुछ चाहेगा भाई रखेगा राष्ट्रपति, अदरवाइज उसको निष्कासित भी कर सकता है। अतः राष्ट्रपति को उसे पदच्युत करने का पूरा का पूरा अधिकार है।
एक गैर सदस्य के रूप में संसद के किसी एक सदन की कार्यवाही में भाग ले सकता है, महान्यायवादी है, अटॉर्नी जनरल। एक एमपी की सीट को रिक्त घोषित किया जा सकता है, मिनिस्ट्री ऑफ, ठीक है, पार्लियामेंट है यहाँ पे जो भी आप लोग बोलते हैं, ठीक है, संसद के रूप में समझ सकते हैं, चाहे वो राज्यसभा का हो लोकसभा का हो। यदि वह सदन से लगातार कितने दिनों तक कित माने अवधि के लिए यहाँ पे अनुपस्थित यहाँ पे होता है, वो होता है यहाँ पे दो माह। अब ये थोड़ा सा इसको ध्यान से देखिएगा, डायरेक्ट दो माह में थोड़ा सा कंट्रोवर्सी है, पेच है इसमें। पेच क्या है देखिए, भारतीय संविधान के अनुच्छेद, ठीक है, अनुच्छेद 101 सब आर्टिकल 4 के तहत संसद तथा अनुच्छेद 190 सब आर्टिकल 4 के तहत राज्य विधानमंडल के किसी सदस्य की सदस्यता तब समाप्त समझी जाती है जब वह 60 दिन की अवधि तक सदन की अनुज्ञा के बिना सभी अधिवेशनों से अनुपस्थित रहता है। परंतु यही संवैधानिक बात, किंतु परंतु लेकिन आए तो सतर्क हो जाए। इस अवधि में सदन के सत्र अवसान या निरंतर 4 से अधिक दिनों के लिए स्थगित समय इसमें नहीं जोड़ा जाएगा, माने निरंतर 4 से अधिक दिनों के लिए स्थगित समय नहीं जोड़ा जाएगा। नेक्स्ट, राज्यसभा में होते हैं कितने यहाँ पे मेंबर होते हैं राज्यसभा में, ठीक है, तो इसे आप लोग ध्यान रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें हो जाएगा 250 सदस्य, और 250 सदस्य में जो 12 सदस्य हैं भारत के राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत किया जाता है, माने मन से चुन लेना। अब इसका कुछ डायमेंशन है, ठीक है, कि अलग अलग कला के क्षेत्र में, साहित्य के क्षेत्र में, विज्ञान के क्षेत्र में ऐसे लोगों को यहाँ पे चुन लिया जाएगा। तो इसमें खेल भी ला दिया गया, देखिए सचिन तेंदुलकर, ठीक है, सब नाम है। तो संविधान के अनुच्छेद 81 सब आर्टिकल 1 क ख में कहा गया कि राज्य और संघ राज्य क्षेत्रों से 238 से अधिक प्रतिनिधियों तथा राष्ट्रपति द्वारा नाम निर्देशित किए जाने वाले 12 सदस्यों को मिलकर राज्यसभा बनेगी। नेक्स्ट 24, हमारे संविधान के अनुसार राज्यसभा का जो कार्यकाल होगा, ठीक है, इसमें राज्यकाल को लेकर अस्थायी सदन माना गया है, माने समाप्त होने का विषय इसमें नहीं दिया गया है। बस इसमें देखिए, ठीक है, एक तिहाई सदस्य प्रत्येक 2 वर्ष की समाप्ति पर ये, ठीक है, निवृत्त हो जाते हैं, सेवानिवृत्त हो जाते हैं पद से, ठीक है, उनको उनका जो पद है छोड़ना पड़ता है। इस प्रकार राज्यसभा के सदस्यों का जो कार्यकाल होता है 6 वर्ष होता है। इस सभा का अध्यक्ष उसका सदस्य नहीं होता है राज्यसभा, ठीक है, क्योंकि राज्यसभा में पता है आपको उपराष्ट्रपति होता है उसका जो सभापति, और वह राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है, परंतु उसका निर्वाचन संसद के दोनों सदनों के द्वारा होता है। संविधान के अनुच्छेद 89 सब आर्टिकल 1 एवं आर्टिकल 64 के अनुसार वह राज्यसभा का पदेन सभापति होता है।
राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष यहाँ पे कौन होता है? अभी देखा था हम लोगों ने, उपराष्ट्रपति। निम्नलिखित कथनों में से कह रहा है यहाँ पे कौन सा कथन सही नहीं है। देखिए यहाँ पे कौन सा कथन कह रहा है कि सही नहीं है। तो धन संपत्ति के मामले में राज्यसभा क्या है, पूरी तरीके से शक्तिहीन है। देखिए राज्यसभा शक्तिहीन है, बिल्कुल सही है। धन विधेयक की शुरुआत राज्यसभा में होती है, जबकि बिल्कुल गलत है, लोकसभा में होती है। इसीलिए जो आधार बिल था लाया गया, मनी बिल लोकसभा से पारित कर दिया गया। तो करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे बी, ठीक है, बी। देख लीजिए आर्टिकल बहुत ज़रूरी है। आर्टिकल 109 सब आर्टिकल 1 के अनुसार धन विधेयक राज्यसभा में पुनः स्थापित नहीं किया जाएगा। साथ ही अनुच्छेद 109, ठीक है, सब आर्टिकल 2 में कहा गया है कि राज्यसभा को धन विधेयक 14 दिन की अवधि में पारित करना होगा। साथ ही राज्यसभा सिफारिश सहित विधेयक लोकसभा को 14 दिनों में वापसी करेगी। इससे ज्ञात होता है कि राज्यसभा धन संबंधी मामलों में बिल्कुल शक्तिहीन है। धन विधेयक पेश किया जा सकता है केवल लोकसभा में। लेखानुदान कैग की बात यहाँ पे की जा रही है। लेखानुदान कह रहा है कि बना है, कब बना है? तो लेखानुदान जो बनाया गया है बजट पारित होने के कारण निधि आवंटन हेतु कि पूरा का पूरा देख रेख ये कर सके। तो विनियोग विधेयक के पारित होने के बाद ही समेकित कोष से कोई रकम निकाली जा सकती है, किंतु यह सर, यदि सरकार के वित्तीय वर्ष के अंत में बदलाव आए, नई सरकार विनियोग विधेयक तुरंत नहीं लाए या किसी अन्य कारण से विनियोग विधेयक के पारित होने के पहले ही रुपयों की आवश्यकता हो तो आर्टिकल 116 क के तहत लोकसभा लेखानुदान पारित कर सरकार के लिए एक अग्रिम राशि मंजूर कर सकती है। अनुच्छेद 116 में यह व्यवस्था है कि यदि आकस्मिक परिस्थितियों में सरकार को बहुत अधिक धन की आवश्यकता होती है, जिससे युद्ध के समय, तो संसद सकल राशि की स्वीकृति दे सकती है। इसे ही अनुदान माने वोट ऑफ क्रेडिट कहते हैं। लोक लेखा समिति अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करती है लोकसभा के स्पीकर को, ठीक है। और लोकसभा का जो स्पीकर है, ठीक है, अध्यक्ष है वर्तमान में, ठीक है, बिरला, ओम बिरला, तो ध्यान रखिएगा। लोक लेखा समिति द्वारा अपनी लोक रिपोर्ट लोकसभा के स्पीकर को प्रस्तुत की जाती है। लोक लेखा समिति लोक व्ययों पर नियंत्रण रखने वाली एक संसदीय समिति है। इनमें लोकसभा के पंद्रह और राज्यसभा के सात सदस्य समेत बारह सदस्य होते हैं। इसका उद्देश्य लोक व्यय के दुरुपयोग एवं अनियमितताओं को सदन के समक्ष उजागर करना होता है। यह उन लोक प्राधिकारियों के विरुद्ध कार्रवाई की भी सिफारिश करता है जो व्यय के दुरुपयोग हेतु उत्तरदायित्व तो पाए जाते हैं।
समिति नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की रिपोर्ट को आधार मानकर लोक व्ययों को प्रतिरक्षण, ठीक है, करती है। सामान्यतः विपक्ष के लोकसभा सदस्य का इसका अध्यक्ष नियुक्त जाने की यहाँ पे प्रथा देखिए 1967 से, ठीक है, एट के यहाँ पे बीच से ही है। लोक लेखा समिति के अध्यक्ष की नियुक्ति लोकसभा के अध्यक्ष के द्वारा की जाती है। नेक्स्ट, निम्नलिखित कह रहा है कि यहाँ पे कथनों में से, ठीक है, निम्नलिखित यहाँ पे कथनों में से कौन सा एक यहाँ पे सही नहीं है। यहाँ पे सही है सही नहीं है, जल्दीबाजी आप लोग नहीं करना है, एग्जाम में धैर्य से पढ़ना है। और एक सर्वोच्च न्यायालय का गठन 1950 में हुआ था, गलत है यहाँ पे, ठीक है, सर्वोच्च न्यायालय का गठन 1950 में नहीं हुआ था। सर्वोच्च न्यायालय देश की उच्चतम अदालत है जिसमें यहाँ पे अपील की जाती है, ठीक है। अब कह रहा है कि उच्चतम न्यायालय है, सॉरी यहाँ पे पूछ रहा सही नहीं है, ठीक है, मैं ही यहाँ पे गलत यहाँ पे हो जा रहा हूँ, ठीक है। तो सर्वोच्च न्यायालय का गठन यहाँ पे 1950 में ही, ठीक है, हुआ था। सर्वोच्च न्यायालय देश की उच्चतम अदालत है जिसमें अपील की जाती है, बिल्कुल सही है, ठीक है। तो दोनों है, कितने बार पढ़ते पढ़ते, ठीक है, देखिए मैंने भी बोला और अभी मुझे ही कंफ्यूजन हो गया। तीसरा है सर्वोच्च न्यायालय कोर्ट मार्शल को छोड़कर अन्य किसी उच्च न्यायालय अदालतों की सुनवाई कर सकता है, ये गलत है। देखिए सर्वोच्च न्यायालय है सबसे सर्वश्रेष्ठ, सबसे ऊपर है, कोई भी किसी भी प्रकार की सुनवाई इसमें की जा सकती है। तो इसमें सशस्त्र सेना न्यायाधिकरण अधिनियम 2007 के प्रावधानों के अनुसार। नेक्स्ट, राज्य सरकार का कार्यकारी अध्यक्ष माने संवैधानिक प्रमुख कौन होता है? अब राज्य सरकार का देखिए कार्यकारी वो होता है राज्यपाल, केंद्र में राष्ट्रपति, राज्यों में राज्यपाल। तो संविधान के अनुच्छेद 154 सब आर्टिकल 1 के अनुसार राज्य की कार्यपालिका शक्ति राज्यपाल में निहित होगी, जिसका प्रयोग वह इस संविधान के अनुसार स्वयं या अपने अधीनस्थों के द्वारा करेगा। नेक्स्ट, एक उच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना त्याग पत्र संबोधित करता है, किसको संबोधित करता है? वो है यहाँ पे ध्यान रखिएगा राष्ट्रपति को। तो उच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपने पद की शपथ लेने के बाद बासठ वर्ष की आयु तक अपने पद पर कार्यरत रहता है। इससे पूर्व वह राष्ट्रपति को संबोधित करता है, अपने हस्ताक्षर युक्त पत्र द्वारा अपना पद त्याग कर सकता है दो सौ सत्रह वन क के अनुसार। साथ ही उसे सिद्ध कदाचार या असमर्थता के आधार पर संसद के दोनों सदनों द्वारा अलग अलग अपने कुल बहुमत से जो उपस्थित एवं मतदाता माने मतदान करने वाले सदस्यों का दो तिहाई द्वारा पारित प्रस्ताव से राष्ट्रपति द्वारा पदमुक्त भी किया जा सकता है।
भारत में चलित न्यायालय माने मोबाइल कोर्ट, इसका मानसपुत्र है यहाँ पे, माने कौन इसको, ठीक है, पैदा किया, किसके समय लाया गया, ये था डॉक्टर ए पी जे, ठीक है, अब्दुल कलाम के समय इसको लाया गया। 4 अगस्त 2007 को हरियाणा के मेवात जिले में स्थित पुन्हाना में देश की पहली मोबाइल अदालत का उद्घाटन किया गया। इसका शुभारंभ भारत के तत्कालीन मुख्य न्यायाधीश के जी ए बालाकृष्णन ने किया। इसका उद्देश्य सुदूर एवं पिछड़े इलाकों एवं न्यायिक व्यवस्था का लाभ पहुंचाना है। इस प्रकार के न्यायालयों की परिकल्पना सर्वप्रथम जो भी फॉर्मल प्रेसिडेंस या लेट प्रेसिडेंस, ठीक है, doctor A P J Abdul Kalam यहाँ पे की थी। किस अनुच्छेद के अनुसार भारत के राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय आपातकाल की यहाँ पे घोषणा की जाती है? नेशनल इमरजेंसी की बात की जा रही है, बड़ा और दिया हो तीन सौ बावन, सत्तर, तीन सौ पंचानवे, ठीक है, बावन, छप्पन और साठ आप लोग ध्यान रखिएगा। तो अनुच्छेद तीन सौ बावन है यहाँ पे। अब ये नहीं दिया गया कि किस प्रकार की इमरजेंसी, सीधे दे दिया इमरजेंसी। तो इसमें दिया हुआ है, देख पा रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, तीन सौ बावन के अंतर्गत यहाँ पे आंतरिक अशांति के स्थान पे तीन सौ छप्पन में बोला गया है कि यदि राष्ट्रपति किसी राज्य के राज्यपाल से प्रतिवेदन मिलने पर अन्यथा समाधान हो जाता है कि उस राज्य में माने किसी के सरकार नहीं बन पाई है तब। और तीसरा है तीन सौ साठ, यदि राष्ट्रपति को यह समाधान हो जाए कि वित्तीय स्थिति, ठीक है, भारत में पैदा हो गई है, तो आप सॉरी आप लोग इसे ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो तीन सौ बावन में, ठीक है, आंतरिक अशांति है, और तीन सौ छप्पन में बार बार लगते रहता है, काफ़ी कंट्रोवर्सी है इसमें राज्यों को लेके है। और तीन सौ साठ में यहाँ पे वित्तीय, ठीक है, इमरजेंसी, फाइनेंशियल इमरजेंसी। केंद्र और राज्यों की व्यवस्थापिकाओं के लिए मतदान की न्यूनतम उम्र की सीमा इक्कीस वर्ष से घटाकर कितना कर दी गई है, अठारह वर्ष यहाँ पे कर दी गई। वो कब किया गया, तो इकसठवें संशोधन नाइनटीन एट्टी नाइन में किया गया। इकसठवें संशोधन नाइनटीन एटी एट द्वारा मताधिकार की आयु को वर्ष, ठीक है, इक्कीस वर्ष से हटाकर माने घटाकर अठारह वर्ष किया गया। अट्ठाईस मार्च नाइनटीन एटी नाइन से प्रभावी हुआ। तो जब प्रभावी होता है, ठीक है, उसी समय से माना जाता है, माने एग्जाम वगैरह में आए फिर आप इम्प्लीमेंटेशन जो होगा उसी से समय हम लोग जानेंगे। तो नौ नवयुवकों द्वारा अठारह वर्ष की आयु पर मताधिकार का पहली बार प्रयोग उन्नीस सौ नवासी में संपन्न नौवीं लोकसभा के आम चुनाव में किया गया। नेक्स्ट थर्टी सेवन, आम चुनाव में मतदान की आयु इक्कीस वर्ष से घटाकर अठारह वर्ष कर दी गई इकसठवें संशोधनों के द्वारा। भारतीय संविधान की आठवीं सूची में मान्य सरकारी भाषाओं की संख्या है, कितनी संख्या है, अठारह, ध्यान रखिएगा अठारह संख्या है दो हज़ार आठ में, ठीक है। अभी आप करंट का न्यूज है, इस संशोधन के बाद यहाँ बाईस हो गई है, मेरे ख्याल से बाईस से और बढ़ गया है।
सीडीपी एवं एनईएस के एनईएस के पुनर्गठन के लिए 1957 में एनडीसी द्वारा, ध्यान रखिएगा 1957 में एनडीसी द्वारा स्थापित समिति का नाम बताएं जिसने ग्रामीण स्थानीय सरकार की त्रिस्तरीय प्रणाली का सुझाव दिया था। उस महानुभाव का नाम है बलवंत राय मेहता। पंचायत को लेकर पूछा जा रहा है, बार बार पूछा जाता है। वर्ष उन्नीस सौ बावन में प्रारंभिक समुदाय विकास कार्यक्रम और वर्ष 1953 में राष्ट्रीय विस्तार योजना के पुनर्गठन के लिए राष्ट्रीय विकास परिषद द्वारा बलवंत राय मेहता समिति का गठन किया। बीपीएससी का बड़ा फेवरेट क्वेश्चन है। वर्ष 1957 में किया गया इस समिति ने ग्रामीण क्षेत्रों में त्रिस्तरीय पंचायत प्रणाली की अनुशंसा की। नेक्स्ट, विकेंद्रीकरण प्रणाली की सिफारिश किसने की थी? बलवंत राय मेहता है। अब यही विकेंद्रीकरण देखिए, केंद्र राज्य है, अभी क्या हो गया, पंचायत हो गया। तो भारत की संरचना भी त्रिस्तरीय, त्रि ठीक है, संरचना के रूप में मानी जाती है। अशोक मेहता समिति ने निम्नलिखित की सिफारिश की थी, क्या? तो पंचायत राज की त्रिस्तरीय सरकार होनी चाहिए, पंचायत राज की त्रिस्तरीय सरकार होनी चाहिए। वर्ष 1977 में गठित अशोक मेहता समिति ने अगस्त 1978 में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की, जिसमें पंचायती राज के लिए त्रिस्तरीय प्रतिमान के स्थान पर द्विस्तरीय प्रतिमान की संस्तुति की गई। इसमें जनपद स्थान पर जिला परिषद तथा पंद्रह हजार से ठीक है बीस हजार गांवों के समूह पर मंडल पंचायत की गठन का सुझाव था। नेक्स्ट, एमनेस्टी इंटरनेशनल एक संगठन है जो जुड़ा हुआ है, किससे जुड़ा हुआ है? तो मानव अधिकारों के संरक्षण से यह जुड़ा गया है। स्थापना 1961 में लंदन के बैरिस्टर पीटर बेंसन ने की थी। तो ध्यान रखिएगा, ये लाया ही क्यों किया गया है? क्योंकि इसमें अनैतिक गिरफ्तारी के विरोध में द फॉरगॉटन प्रिजनर्स नामक एक लेख लिखा। एमनेस्टी इंटरनेशनल उन्हीं के विचारों का एक मूर्त रूप है। इसका मुख्यालय लंदन में है। चीन की समाचार एजेंसी का नाम क्या है? न्यू चाइना न्यूज एजेंसी 2008 में पूछा गया उसको, ठीक है, वहाँ पे सिहुंजा न्यूज एजेंसी भी बोला गया। किस देश की सरकारी रिपोर्ट को येलो बुक कहा जाता है? फ्रांस की, ठीक है, येलो बुक फ्रांस की सरकारी रिपोर्ट है। भारत के प्रथम विधि विश्वविद्यालय की स्थापना 1987 में कहाँ हुई थी? सर्वप्रथम हुई थी देखिए यहाँ पे बेंगलोर में। तो प्रथम विधि विश्वविद्यालय national law school of India की स्थापना अठारह सौ सतासी में बेंगलोर में की गई थी। तो यहाँ पे आप लोग ठीक है करेक्शन कर लीजिएगा, अठारह सौ सतासी ये होना चाहिए।
नेक्स्ट, सीमा सुरक्षा बल की स्थापना कब की गई? ये किया गया 1965 में। तो बीएसएफ, ठीक है, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स का गठन 1 दिसंबर 1965 में किया गया, जो भारत तथा पड़ोसी देशों की सीमाओं पर तैनात किए जाते हैं। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। एमनेस्टी इंटरनेशनल एक संगठन है जो जुड़ा हुआ है, किससे जुड़ा हुआ है? तो जुड़ा हुआ है मानव अधिकारों के संरक्षण से जुड़ा हुआ है। एमनेस्टी इंटरनेशनल एक विश्वव्यापी मानव अधिकार आंदोलन है। इसकी स्थापना वर्ष 1961 में लंदन के एक बैरिस्टर पीटर बेंसन ने की थी। वर्ष 1961 में पीटर बेंसन ने विश्व में हो रही अनैतिक गिरफ्तारी के विरोध में द फॉरगॉटन प्रिजनर्स नामक एक लेख लिखा। एमनेस्टी इंटरनेशनल उन्हीं के विचारों का एक मूर्त रूप है जिसका मुख्यालय लंदन में है। नेक्स्ट, चीन की समाचार एजेंसी का नाम क्या है? अब देखिए, चीन की समाचार एजेंसी का नाम है न्यू चाइना एजेंसी, बार बार रिपीट हो रहा है। इस देश की सरकारी रिपोर्ट को येलो बुक यहाँ पे कहा जाता है, ठीक है। तो फ्रांस की सरकारी रिपोर्ट को, ये थोड़ा सा दो बार प्रिंट हो चुका है, ठीक है, दो बार थोड़ा सा इसे ध्यान रखिएगा। चलिए यहाँ से आते हैं, ठीक है, सब देख लिए थे। भारतीय संविधान को संविधान सभा द्वारा अंगीकृत किया गया। अब अंगीकृत माने, ठीक है, संविधान सभा के सब सदस्यों द्वारा, ठीक है, इसे अपनाया गया है, न कि उसको भारत में लागू किया गया है। तो डेट था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, ठीक है, और 26 जनवरी 1950 को लागू कर दिया गया। भारतीय संविधान दिवस मनाया जाता है 26 नवंबर को। भारतीय संविधान को अपनाया गया था, ठीक है, संविधान सभा के द्वारा अपनाया गया था। तो ध्यान रखिएगा, जब अपनाया गया तब यहाँ पे जो भी माउंट बेटन, ठीक है, सारे लोग यहाँ से मतलब लगभग जा चुके थे। तब उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत आज़ाद हो चुका है, माने स्वायत्त हो चुका है, सोवरेंटी भारत के पास है। भारतीय संविधान के प्रस्तावना के सिलसिले में निम्नलिखित में से कौन सा क्रम, ध्यान रखिएगा, कौन सा क्रम यहाँ पे सही है? तो जहाँ तक प्रस्तावना का मुझे, ठीक है, क्रम याद है, सार्वभौमिक, ठीक है, सत्ता संपन्न है, समाजवादी है, धर्मनिरपेक्ष है, जनवादी और गणतंत्र। तो देखिए यहाँ पे डी ऑप्शन है, ठीक है, सार्वभौम, सत्ता संपन्न। चलिए देखिए ये सब क्रम से आपको देखिए जो प्रस्तावना है, जो उद्देशिका है, जो प्रियम्बल है, कितने स्टूडेंट उससे भी याद नहीं करते। नहीं याद करेंगे तो देखिए बीपीएससी एक बड़ा फेवरेट क्वेश्चन है, देखिए फिर से रिपीट हो गया। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में भारत को किस रूप में घोषित किया गया है? एक समाजवादी, प्रजातांत्रिक और एक गणतंत्र के रूप में प्रस्तुत किया गया है। भारत में लौकिक सार्वभौमिकता है क्योंकि संविधान की प्रस्तावना आरंभ होती है, किससे आरंभ होती है? हम भारत के लोग शब्दों से ही आरंभ होती है। भारत में प्रजातंत्र इस तथ्य पर आधारित है कि जनता को सरकार को चुनने तथा बदलने का अधिकार उसे प्राप्त है। नेक्स्ट।
भारतीय संविधान की प्रकृति क्या है, इसकी नेचर की बात की जा रही है, ठीक है। तो इसकी नेचर है प्रकृति में संघीय है किंतु भावना में एकात्मक है, समझिए। इसीलिए बोला गया है भारत को एक अर्ध संघात्मक ढांचा भी इसे बोला जाता है, क्योंकि इसमें राज्य और केंद्र है। और आगे चल के बलवंत राय मेहता की सिफारिशों के आधार पर त्रिसंरचना कर दिया गया, पंचायत भी लाया गया ताकि शक्ति का अधिक से अधिक विकेंद्रीकरण हो सके। नेक्स्ट, भारतीय संविधान की दसवीं अनुसूची का संबंध है दल विरोधी एंटी डिफेक्शन लॉ, बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसे बार बार पूछा गया है। 1985 में लाया गया उस समय, ठीक है, आपको पता है राजीव गांधी। भूमि सुधार डैश डैश के विषयों के अंतर्गत है, किसके विषयों के अंतर्गत, किसका सब्जेक्ट है, राज्य सूची का विषय है। भारतीय नागरिकता नहीं प्राप्त की जा सकती है भारतीय बैंक में, ठीक है, बड़ा आसान है, धन में, भारतीय बैंक में धन जमा करके। तो देखिए कब कब प्राप्त किया जा सकता है, जन्म द्वारा, देशीकरण द्वारा, रजिस्ट्री द्वारा, किसी भूभाग के सम्मिलन के द्वारा, जैसे कि अभी हुआ था वहाँ पे क्या बोलते हैं कि बेरूबाड़ी बांग्लादेश में जो हुआ था, ठीक है, वहाँ बड़ा शानदार तरीके से किया गया प्रक्रिया को 2015 में जो हुआ, ठीक है, बहुत सारे क्षेत्रों को बंगाल को दे दिया गया और बहुत बंगाल के कुछ क्षेत्रों को भारत में ले लिया, तो यहाँ के लोग अब भारतीय हो गए, ठीक है, और यहाँ के जो लोग गए भाई वहाँ पे, ठीक है, बांग्लादेशी हो गए। निम्नलिखित में से किसको संविधान द्वारा मौलिक अधिकारों को लागू करने की शक्ति दी गई है? तो सर्वोच्च न्यायालय एवं उच्च न्यायालय को यह दिया गया है। मूल अधिकारों को परिवर्तित करने की शक्ति उच्चतम न्यायालय आर्टिकल 32 तथा उच्च न्यायालय आर्टिकल 226 को प्राप्त है। उपयुक्त न्यायालय अपनी शक्ति के प्रयोग में पांच प्रकार के रिट जारी करते हैं, बड़ा इंपॉर्टेंट है, देख लीजिएगा। परमादेश, बंदी प्रत्यक्षीकरण, अधिकार पृथा माने परीक्षा, उत्प्रेषण और प्रतिषेध है। थोड़ा थोड़ा सा ठीक है अंतर इसमें है, ध्यान से नहीं देखेंगे एग्जाम में क्वेश्चन आ जाएगा तो एक्सीडेंट हो जाएगा। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत नागरिकों को मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं? इसके अनुच्छेद तो 12 से 35, 12 से 35 के बीच जितना भी आर्टिकल है सब फंडामेंटल राइट से संबंधित है। तो वर्तमान में कुल छौलिक सिक्स मौलिक अधिकार प्राप्त, ठीक है, प्रदान किए गए, बहुत पहले का पूछा गया है। भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद प्रेस की स्वतंत्रता से कह रहा है कि संबंधित है? वो है आर्टिकल 19, 19। निम्नलिखित में से कौन सा मूलभूत अधिकार यहाँ पे नहीं है? वो है संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया। केशवानंद भारती आप लोगों को बड़ा इंपॉर्टेंट, ठीक है, एक केस है, और अभी इस साल केशवानंद भार-, भारती की मृत्यु भी हुई है, तो ये तो और इम्पोर्टेंट हो जा रहा है, इसे देख के जाइए संपत्ति के अधिकार को। तो चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा इससे मूल अधिकारों से हटाकर अनुच्छेद थ्री हंड्रेड ए में यहाँ पे शामिल करके केवल विधिक या कानूनी अधिकार बना दिया गया। नेक्स्ट, एक कल्याणकारी राज्य का आदर्श वर्णित है राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में। अभी जरूरी नहीं है कि हर एक राज्य के पास संशोधन हो, वो अपने राज्य को, ठीक है, बहुत सारी फैसिलिटी दे ही पाए, क्योंकि अगर वो नहीं दे पाए तो उसके खिलाफ कोई व्यक्ति सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट नहीं जा सकता है। तो यहाँ पे बात की जाती है जब भी राज्य के नीति निर्देशक तत्वों की और मूल कर्तव्यों की, ठीक है, तो इसको लेके कोई भी कंप्लेन नहीं कर सकता है। इसकी सबसे बड़ी खासियत यही है, मैंने कोर्ट में इसको लेके गया नहीं जा सकता है, पनिशेबल नहीं है। नेक्स्ट, भारत में निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था की गई है? किसके अंतर्गत? तो राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत के अंतर्गत किया गया है। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत किस प्रकार मौलिक अधिकारों से भिन्न है? ये भिन्न है। नीति निर्देशक सिद्धांत परिवर्तनीय नहीं है, जबकि मौलिक अधिकार परिवर्तनीय है। मौलिक कर्तव्यों को निर्धारित किया गया, कब किया गया? बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा किया गया। बयालीसवें संविधान संशोधन के दस आचार आदेशों का किस नाम से जाना जाता है? यही है मौलिक अधिकार। दस है, इसमें एक और जोड़ दिया गया, अब तो टोटल कितना हो गया है ध्यान रखेंगे, कितने बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो ये हो गया अब टोटल ग्यारह। निम्नलिखित में से भारत में मौलिक अधिकार कर्तव्य कौन सा है? तो हमारी मिली जुली संस्कृति की विरासत को संरक्षित करना, ये मौलिक कर्तव्य के रूप में मौजूद है। राष्ट्रपति, ठीक है, क्या है? संसद का ये हिस्सा होता है, ध्यान रखिएगा, राष्ट्रपति संसद का हिस्सा होता है। एक्सप्लेनेशन देखिए बड़ा शानदार है। भारत का राष्ट्रपति लोकसभा और राज्यसभा के साथ मिलकर संसद का निर्माण करता है। इस प्रकार वह संसद का अभिन्न अंग है। गौरतलब है कि सरकार की संसदीय व्यवस्था में कार्यपालिका अपनी नीतियों एवं कार्यों के लिए विधायिका के प्रति उत्तरदायी होती है। संसदीय सरकार को कैबिनेट सरकार या उत्तरदायी सरकार या सरकार का ये बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, वेस्टमिंस्टर मॉडल भी कहा जाता है। भारत में राष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है। ठीक है, अब राष्ट्रपति का देखिए यहाँ पे बड़ा समस्या है क्योंकि मोर देन वन यहाँ पे आंसर है, प्रत्यक्ष निर्वाचन तो नहीं होगा। एकल हस्तांतरण मत प्रणाली द्वारा, अनुमानित, ठीक है, अनुमानित मत प्रणाली द्वारा, ठीक है, ये दोनों हो जाएगा। खुला बैलेट प्रणाली द्वारा, ऐसा तो यहाँ पे नहीं है, ठीक है, थोड़ा सा इसी में व्हिप वगैरह का कॉन्सेप्ट भी आप देखेंगे। तो देखिए बी और सी कह रहा है कि दोनों क्या है, सही है, ठीक है। अगर भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में, चुने इलेक्शन में कोई विवाद है तो इस विवाद को सौंपा जा सकता है, भारत के सर्वोच्च न्यायालय को सौंपा जा सकता है, आर्टिकल सेवेंटी, ठीक है, वन के अनुसार। भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से हटाया जा सकता है, संसद के द्वारा बड़ी धूमधाम से हटाया जा सकता है। भारत का कार्यपालिका जो अध्यक्ष है, एग्जीक्यूटिव जो हेड है, अभी है राष्ट्रपति। अब देखिएगा भारत का अभी राज्यों को दे देगा तो राज्यपाल हो जाएगा।
केंद्र सरकार में उच्चतम नागरिक सेवा अधिकारी यहाँ पे कौन है? वो है मंत्रिमंडल सचिव, बहुत इंपॉर्टेंट है। केंद्र सरकार में उच्चतम नागरिक सेवा अधिकारी मंत्रिमंडल है जो भी, ठीक है, एक एक मंत्रिमंडल एक एक डिपार्टमेंट जिसको दिया गया है। भारतीय संविधान में केंद्रीय सरकार की अधिशासी शक्तियों को किसमें निहित किया गया है? भारत के राष्ट्रपति में निहित किया गया है आर्टिकल 53(1 के अनुसार। राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर सकता है। अब यहाँ पे, ठीक है, हथियार बंद विद्रोह के आधार पे, बाह्य आक्रमण के आधार पे, युद्ध के आधार पे, इमरजेंसी की बात की जा रही है तो सभी के आधार पे यहाँ पे कर सकता है। तीन सौ बावन है, तीन सौ छप्पन है, तीन सौ साठ है। नेक्स्ट, प्रायः किसकी सलाह पर राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू की जाती है? गवर्नर के सलाह पे किया जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। भारतीय संविधान भारत के राष्ट्रपति को अधिकार नहीं देता है राज्यों के मुख्यमंत्री की नियुक्ति का अधिकार, ठीक है, क्योंकि ये ध्यान रखिएगा, ये लोग राज्यों के जो विधायक होंगे, विधानमंडल के जो सदस्य होंगे, वे यहाँ पे, ठीक है, निर्धारित करेंगे, तो उसमें इम्पोर्टेंट हो जाता है विधानमंडल के अंतर्गत, ठीक है, जो भी विधानसभा, ठीक है। नेक्स्ट, भारत के राष्ट्रपति को यह अधिकार नहीं प्राप्त है कि वह क्या करे, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाए। बड़ा माने सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाना, राष्ट्रपति को हटाना, ये इतना टेढ़ा खीर है कि मैंने एक बार जिसको बना दिया जाए, मैंने समझिए कि उसको हटाना बिल्कुल ही आसान नहीं है। अनुच्छेद 124 के खंड 4 के अनुसार उच्चतम न्यायालय के किसी न्यायाधीश को उसके पद से तब तक नहीं हटाया जा सकता जब तक साबित कदाचार या असमर्थता के आधार पर ऐसे हटाए जाने के लिए संसद के प्रत्येक सदन द्वारा अपने कुल सदस्य संख्या के बहुमत द्वारा तथा उपस्थित और मत देने वाले सदस्यों के कम से कम दो तिहाई बहुमत द्वारा समर्थित समावेदन राष्ट्रपति के समक्ष उसी सत्र में रखे जाने पर राष्ट्रपति ने उसे हटाने का आदेश नहीं दिया है। स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कहाँ से थे? बिहार से थे, राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, संविधान सभा के जो प्रथम जो अध्यक्ष बनाए गए, जो कि बिल्कुल अस्थायी थे, ध्यान से सुनिए, अस्थायी थे, वो थे सच्चिदानंद सिन्हा। उसके बाद से अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया, वो थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। कौन सा कथन कह रहा है यहाँ पे कि असत्य है? असत्य पे आपको टिक करना है। राष्ट्रपति पद के लिए प्रत्याशी की आयु कम से कम 35 वर्ष होनी चाहिए, बिल्कुल सही है। उपराष्ट्रपति सभा का सभापति बनता है, बिल्कुल सही है। उपराष्ट्रपति का चुनाव भारत का राष्ट्रपति करता है, ये बिल्कुल ठीक है, ध्यान रखिएगा, ये करेक्ट उत्तर नहीं है, असत्य हो जाएगा।
राज्यसभा का सभापति कौन होता है? देखिए उपसभापति माने उपराष्ट्रपति, इतना पूछा जा चुका है। भारत का प्रधानमंत्री मुख्य है, किसका मुख्य है? केंद्रीय सरकार का प्रमुख है। अनुच्छेद 74(1 के अनुसार राष्ट्रपति को सहायता और सलाह देने के लिए मंत्री परिषद होगी जिसका प्रधान प्रधानमंत्री होगा। हमारा संविधान मंत्रिमंडलीय प्रणाली को मान्यता देता है। इस प्रकार भारत का प्रधानमंत्री केंद्रीय सरकार का प्रमुख होता है। प्रमुखता या लोकसभा में बहुमत वाले दल का नेता होता है। आर्टिकल 78 के अनुसार यह प्रधानमंत्री का कर्तव्य है कि मंत्री परिषद के सभी विनिश्चय से राष्ट्रपति को यहाँ पे संसूचित करें और जो जानकारी राष्ट्रपति मांगे वह दे। नेक्स्ट, संघीय मंत्री परिषद के मंत्री उत्तरदायित्व तो होते हैं, किसके प्रति उत्तरदायित्व तो होते हैं? केवल लोकसभा के प्रति। तो इसमें दो आर्टिकल है, इसे आप लोग देखिए। अनुच्छेद 75(2 के अनुसार संघीय मंत्री परिषद के मंत्री राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करते हैं और अनुच्छेद 65(3 के अनुसार मंत्री परिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायित्व होते हैं। मंत्री परिषद यहाँ पे उत्तरदायी होती है राज्यसभा के प्रति, प्रधानमंत्री की, इसमें भी क्या आ रहा है, थोड़ा थोड़ा समस्या है, ठीक है, मोर देन वन है, तो इसीलिए यहाँ पे स्टार लगा दिया गया है। भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में कार्यपालिका, देखिए कार्यपालिका माने विधायिका के अधीन रहकर कार्य करती है। यही ये बड़ा गोला है कार्य, सॉरी ये हो जाएगा लेजिस्लेटिव का और बीच में हो जाएगा यहाँ पे एग्जीक्यूटिव का, ठीक है, लेजिस्लेटिव विधायिका और अंदर एग्जीक्यूटिव कार्यपालिका। भारत का प्रधानमंत्री किसके प्रति जवाबदेह है? वो है जवाबदेह है लोकसभा के प्रति। संविधान में मंत्रिमंडल शब्द एक ही बार यहाँ पे प्रयोग हुआ है और वह प्रयोग हुआ है किसमें हुआ है? तो अनुच्छेद 352 में। इमरजेंसी का संबंध है, यहाँ पे भी ध्यान रखेंगे। भारत सरकार को कानूनी विषयों पर कौन परामर्श देता है? ये है अटॉर्नी जनरल, ठीक है, सरकार का वकील जिसे बोला गया अटॉर्नी जनरल महान्यायवादी। भारत का महान्यायवादी किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? भारत के राष्ट्रपति द्वारा प्रसाद पर्यंत इसके अंतर्गत वो कार्य करता है। कानूनी विषयों पर राज्य सरकार को कौन परामर्श देता है? देखिए महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल बार बार आ रहा है। आर्टिकल 61, 65 के अनुसार इसकी नियुक्ति होती है। आज़ादी के बाद भाषा के आधार पर भारत के राज्यों का पुनर्गठन किस वर्ष में हुआ? 1956 में आंध्र प्रदेश का यहाँ पे गठन हो गया। लोकसभा का नेता कौन होता है? देखिए लोकसभा का जो नेता होगा बिल्कुल प्रधानमंत्री, आर्टिकल 75 के अनुसार बहुमत दल का। लोकसभा के लिए चुनाव में निर्वाचित होने के लिए किस व्यक्ति के लिए न्यूनतम आयु सीमा है? वो है यहाँ पे 25 वर्ष, ध्यान रखिएगा 25 वर्ष, ठीक है, और राज्यसभा में 30 वर्ष होना चाहिए।
लोकसभा का सदस्य चुने जाने के लिए एक व्यक्ति को किस आयु से कम का नहीं होना चाहिए? किसका कम नहीं होना चाहिए? तो 25 वर्ष से आयु कम नहीं होना चाहिए। संसद सदस्य बनने हेतु न्यूनतम उम्र क्या है? बड़ी लोग कंफ्यूजन करते हैं, बार बार रिपीट हो रहा है, 25 वर्ष। और आज की क्लास का ठीक है आखिरी प्रश्न, लोकसभा चुनाव का कोई प्रत्याशी अपनी जमानत खो देता है यदि उसे प्राप्त न हो सके, ठीक है, तो इसमें देखिए वैध मतों का वन बाई थ्री है, वैध मतों का वन बाई फोर है, वैध मतों का वन बाई फाइव है। यहाँ पे थोड़ा सा क्या है समस्या है, क्योंकि जो भी प्रावधान दिया गया है वन बाई सिक्स वैसा कोई ऑप्शन नहीं है, इसलिए उपरोक्त में से कोई भी नहीं, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स हंड्रेड क्वेश्चन हमने देख लिया, बड़ी डिटेल से देखा। आप लोग देखिए इसको देखिए, एक बार में क्लियर नहीं हो रहा इसे रिवीजन भी कीजिए। यकीन मानिए कि एकदम बीपीएससी देख रहे कितना क्वेश्चन रिपीट कर रहा है, यहाँ से प्रश्न आएगा ही आएगा। अब बाकी का अप्रोक्स लगभग जो हंड्रेड क्वेश्चन यहाँ पे बच रहा है उसको हम लोग कल कंप्लीट कर लेंगे। चलिए friends, thanks for watching and जय हिंद।